सब्सक्राइब करें स्मार्ट टेक्म के स्टैनल को और साथ में बैल एकन के घंटे को प्रेस करना न भोले ताकि ऐसी आने वाली वीडियो की नोटिपकेशन आपको मिले सबसे पहले दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताएंगे अगर आपके पास खराब एरफॉन है या आपके जो कानों में लगाते हैं एरफॉन उसको आप कैसे माइक बना सकते हैं पूरी जानकारी आपको इस चैनल पर मैं भूंगा अगर उससे पहले चैनल पर नए आये हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें साथ में लेकिन की घंटी को प्रेस करना ना भूले ताकि आएसी आने आली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले तो आए आपके घर में खराव एxi Εडिफॉन सिर्फ अपोर इक्जम्पल यह वाला आपके घर में होंगे एक्स्ट्र गहई हैं या खराव् Oh गया कई यह होता है हमारे तो यह दोनों किसी काम के निर रहते यह वाले जोंकानों में लगाते हैं तो आप बहुत ही इसजली तरीके से आ वंड़कु आपनी allows quality बहुती ही बहब सकते हैँ आपको बस करना क्या है आपको सिंपली सा इसको काटकर या ऐसे आप अंदर रख सकते हैं और इसको ऐसे मैं फवर इर्जंपल आपको दुखाता हूं देखें है इसको ऐसे आपने लगा दिया और यहां पर अभर करकर कि आप यहां से recording कर सकते हैं बहुत ही पहत्रीं recording होती है quality भी और sound quality भी और अगर आपको noise मतलब की फालतु उसके जो आवाज आते हैं उसको रोगने के लिए आप यहां से कट करके और एक sponge आता है माइक का यहां से यहां गुसा सकते हैं जैसे कि आप मेरे side में देख पा रहे ह sponge यह मार्किट से 10 रुपे में available है आप वहां से जाके purchase कर सकते हैं और यहां से लगा कर आप अंदर इसको करकर recording कर सकते हैं तो आई होप आप लोग घर बैठे माइक बना सकते हैं मात्र 10 रुपे में तो आई होप आप लोग को वीडियो बहुत पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे आड़ी आली वीडियो की आपको मिलें सबसे पहले तो आज के लिए इतने ही फिर मिलते हैं नई वीडियो वन दे माद